Chemistry by sandeep sharma में आपका स्वागत है। मैं इस चैनल में आपको पढ़ाऊँगा केमिस्ट्री, जो आपको ले सक्सेस की ओर। इसलिए चैनल को देखते रहें और सब्सक्राइब करें। सभी बच्चों का मैं स्वागत करता हूँ। राजस्थान में st grade, राजस्थान में st grade, ठीक है ना, और 2nd ग्रेड के एग्ज़ाम की तैयारियों का बिगुल बज चुका है और बच्चे बेताबी से इन वैकेंसियों का इंतजार कर रहे थे। तो मैं आज यहाँ पर st grade, st grade, uh, chemistry, st grade chemistry syllabus के बारे में, कहाँ पढ़ें, कैसे पढ़ें, किससे पढ़ें, इन सब के बारे में बच्चों को विस्तार से बताने की कोशिश करूँगा, जिससे बच्चों को अधिकतम लाभ हो जाए। तो पहला क्वेश्चन, हम कहाँ पढ़ें? आप शहर में देखोगे, राजस्थान में जयपुर इन सभी तैयारियों का गढ़ है, ठीक है ना। यहाँ कई सारे टीचर आपको मिलेंगे एक्स वाई जेड, ठीक है ना। अब कुछ टीचर प्योर इंग्लिश में पढ़ाते, वो आपको नोट्स भी इंग्लिश में देते, ठीक है ना, लेकिन आपकी बैकग्राउंड हिंदी मीडियम की है, आपकी बैकग्राउंड हिंदी मीडियम की है, तो ऐसी जगह भूल कर भी ना जाए। कारण आपकी सारी एनर्जी, आपकी सारी एनर्जी इस इंग्लिश को समझने में ही खत्म हो जाएगी। तो केमिस्ट्री आपको समझ कब आएगी? और पेपर बेटा आपको ही देना है, आपके बच्चों को नहीं। तो फिर हम ज्वाइन कहाँ करें? हम ऐसी जगह ज्वाइन करें जो अगर हम इंग्लिश मीडियम के हैं तो हमें इंग्लिश में पढ़ाए, और अगर हम हिंदी मीडियम के हैं तो वो हमें हिंदी प्लस इंग्लिश पढ़ाए या हिंदी में पढ़ाए। हमें नोट्स दे तो हिंदी में दे, ठीक है ना, क्योंकि इंग्लिश के नोट्स में पढ़ने से आपका भाषा पर पकड़ कम हो जाए, कमजोर हो जाएगी और आप सब्जेक्ट को कभी भी अच्छी तरह डील नहीं कर सकते। इस समय तो कम से कम ना ज्वाइन करें, ठीक है ना। अगर आपके पास टाइम हो 2-3 साल का, तो पहले आप इंग्लिश सीखें, 2 साल में आप इंग्लिश में थोड़े ठीक हो जाएँगे, फिर आपको सब्जेक्ट की नॉलेज हो। आपको ऐसे टीचर के पास जाना चाहिए जो आपको थोड़े शॉर्ट नोट्स लिखाए। हम देखते हैं कि टीचर रजिस्टर पर रजिस्टर भरवा देते हैं, किसी ने 10 रजिस्टर भरवा दिए, हमें लगेगा बहुत बढ़िया टीचर है। अरे बेटा, पढ़ना तो तुझे ही है, जब एग्जाम देने जाएगा तो क्या 10 नोट्स, नोट्स का 10 रजिस्टर का रिवीजन पॉसिबल है? तो ऐसे टीचर को सेलेक्ट करो जो कम लिखाता हो और उसमें ज़्यादा चीज़ें इंक्लूड होता हो। ऐसे टीचर को ज्वाइन करो जो आपको क्वेश्चन करने की तरकीबें सिखाता हो, ठीक है ना, जो आपको क्वेश्चन को कैसे हैंडल किया जाता है ये बताए। उस टीचर के पास जाओ जो हमको चैप्टर वाइज बताए कि इस चैप्टर में से ये आएगा।
आप सारा सब्जेक्ट नहीं तैयार कर सकते कभी भी, ठीक है ना। हमारी असफलता का मेन कारण ये है, हम सिर्फ थ्योरी ही पढ़ते रहते हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस पर ध्यान नहीं देते। तो ऐसा टीचर जरूरी है जो क्वेश्चन करना जानता हो और आपको कराना भी जानता हो, अदरवाइज आपके सारे पैसे, समय, मेहनत और सब बर्बाद हो जाएगी और सिर्फ आपके हाथ आएगा क्या? दुख कि मैंने उस टीचर को ज्वाइन कर लिया, उसको नहीं किया। तो बेटा सबसे पहले टीचर का सिलेक्शन, टीचर का सिलेक्शन करें जो आपको आपकी भाषा में हेल्प कर सके। अब हम देखते हैं कि हमारे सिलेबस में है क्या, हमारे सिलेबस में है क्या। तो हम देखते हैं हमारे सिलेबस में दो पार्ट आते हैं, हमारे सिलेबस में दो पार्ट आते हैं। ट्वेल्थ तक 55 क्वेश्चन, बीएससी 55 क्वेश्चन। बीएससी और ट्वेल्थ में कोई बहुत बेसिक फर्क नहीं है, ठीक है ना। और ये बेटा टोटल 110 क्वेश्चन है। 10 क्वेश्चन हमें एमएससी वाले पार्ट से मिलते हैं जिसमें बेटा 10 यूनिट है, ठीक है ना। 10 यूनिट से 10 क्वेश्चन आते हैं। इस तरह ये टोटल 120 क्वेश्चन हो जाएँगे। अगर हम इस वाले पार्ट को, इन 10 पोर्शन को थॉरो करना चाहते हैं तो हमें बेटा उतना ही समय लगेगा जितना हम इन 110 क्वेश्चन को करने में लगाते हैं। अर्थात हमने पाया क्या, एक परसेंट नंबर। तो पहले बेटा इस वाले पार्ट को करो। अगर आप ये वाला पार्ट कर लोगे तो एमएससी के 10 में से 5 क्वेश्चन हो जाएँगे, क्योंकि 5 क्वेश्चन वाला पार्ट बहुत ही आसान है जो मैं अभी डिस्कस करूँगा, ठीक है ना। तो बेटा सबसे पहले आप इस वाले पोर्शन को तैयार करो, इसके चक्कर में मत पड़ो। कई टीचर हैं जो नेट पढ़ाते हैं और वो बच्चे को इसी में उलझा के रखते हैं। इसमें से बेटा 10 क्वेश्चन आएँगे और 10 क्वेश्चन से सिलेक्शन नहीं होगा। तो अब हम देखते हैं फर्स्ट चैप्टर से 3 क्वेश्चन एटॉमिक स्ट्रक्चर के, 2 क्वेश्चन पीरियोडिक टेबल के, सेकंड से 5 और थर्ड से भी 5, मतलब डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक से मिलाकर यहाँ पर बेटा 10 क्वेश्चन आ रहे हैं और 10 क्वेश्चन अगले पार्ट में बीएससी वाले में आ रहे हैं। तो टोटल क्वेश्चन कितने हो गए? 20। टोटल क्वेश्चन कितने हो गए? कम से कम 20। काइनेटिक्स और सरफेस से 3 और 2 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सॉल्यूशन से हर साल 5 क्वेश्चन, थर्मोडायनेमिक्स से 4 क्वेश्चन, ऑर्गेनिक में से करीब 30 से 30 से 40 क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है ना, जिसमें से 6 क्वेश्चन आइसोमेरिज्म, एल्कीन, एल्काइंस पे आ रहे हैं और ये बेटा ऑर्गेनिक का सबसे मेजर पोर्शन है, ठीक है ना। अगर हम इस पोर्शन को कवर कर लें तो हम एमएससी वाले में एक नेम रिएक्शन वाला पार्ट है वो भी कवर हो जाता है और इसमें से बेटा 8 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हमेशा।
एरोमेटिक और बेंजीन रिंग वाले कंपाउंडों में से छह क्वेश्चन, बायोमोलिक्यूल फाइव क्वेश्चन, और ये बेटा हमको याद करना है, इसमें समझने को कम, इंफॉर्मेटिव ज़्यादा है। केमिकल बॉन्डिंग फिर आ गई और बेटा फिर पाँच क्वेश्चन, कोऑर्डिनेशन में तीन क्वेश्चन, और कोऑर्डिनेशन बेटा वही कर पाएगा जिसने पीछे डी और एफ ब्लॉक करा हो। फिर से देखो आप लेंथेनाइड और एक्टिनाइड के कोऑर्डिनेशन chemistry में तीन, काइनेटिक्स में थ्री, इलेक्ट्रो में फिर से थ्री, थर्मोडायनेमिक्स में बेटा ठीक है ना थ्री क्वेश्चन। ये आइसोमेरिज्म है सिर्फ साइक्लोहेक्सेन की और एल्केन की, बहुत आसान पार्ट, दो क्वेश्चन। नेम रिएक्शन बेटा इससे कम से कम पांच क्वेश्चन और बहुत ही आसान। इसमें से डायोजोनियम सॉल्ट में से ही तीन क्वेश्चन और एक एक क्वेश्चन इनमें से। पॉलीमर ड्रग्स हमको बेटा याद करना पड़ेगा, इसमें टीचर का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, ठीक है। अब आई बेटा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, एक क्वेश्चन हर साल। ऑर्गेनोमेटालिक पे एक क्वेश्चन जो आसान है आप कर सकते हैं। सुपर हैवी एलिमेंट का क्वेश्चन बहुत आसान आता है, कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं, ठीक है ना। काइनेटिक्स का क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड होता है, हम छोड़ दें अगर हमको नहीं आता तो। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन कभी आसान कभी हार्ड आता है, इसमें भी बेटा हार्ड क्वेश्चन आता है। इसमें आसान क्वेश्चन है क्योंकि हम ये बेटा S N one, S N two, E one, E two पहले ही पढ़ चुके होते हैं। ये बेटा सिर्फ तीन रिएक्शन है, तीन क्या दो ही है बेटा, एक क्वेश्चन हर साल। तो हम खाली अगर ये वाला पढ़े तो ये दस में से एक पेरिसाइक्लिक का आसान सा क्वेश्चन हर साल आता है। और बेटा एनवायरमेंटल में और स्पेक्ट्रोस्कोपी में से मिलाकर एक एक क्वेश्चन आता है। तो बेटा इसका तो क्वेश्चन आंसर आता ही आसान है, और इसमें बेटा देखो एलिमेंट्री आइडिया है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं। आप कहीं नेट वाले इंस्टीट्यूट में फंस जाओगे तो वो स्पेक्ट्रोस्कोपी में बेटा आपको पीएचडी करा देगा, पर st grade clear नहीं होगी। क्यों? आपने अपनी सारी एनर्जी गलत जगह लगा दी, ठीक है ना। तो I hope कि आप क्वेश्चन को ढंग से करेंगे, सिलेबस को, आप टीचर का सिलेक्शन अच्छी तरह करेंगे, ठीक है ना, टीचर का सिलेक्शन अच्छी तरह करेंगे। मेरा नाम है sandeep sharma और मैं जयपुर में st grade chemistry की ट्यूशन ले रहा हूँ। मेरा नंबर है nine eight two eight zero seven five six nine zero. विगत वर्षों में राजस्थान के ज़्यादातर स्कूलों में मेरे से पढ़े हुए बच्चे सेकेंड ग्रेड और st grade में नौकरी कर रहे हैं और सभी सक्सेसफुल लाइफ जी रहे। तो आप मेरे से ज्वाइन कर सकते हैं या मेरे से राय ले सकते हैं कि हम और किसके पास कर सकते हैं। Thanks बेटा, धन्यवाद।